तो आगत है आपका मेरी नई वीडियो में आज आपसे खुल के बात करने वाला हो तो make sure कि starting से लेके end तक देखेगा सबसे पहली update आज मैं और आप किस माध्यम से बात कर पा रहे हैं यानि कि आपके पास phone है आपके अवास laptop है आपके पास TV है जहां भी आप इस वीडियो को देख रहे होगे ठीक है मेरे पास ये mic है ये रहा mic ये phone है ये camera है ठीक है ये यहाँ पर कुछ tools है जिससे मैं edit करूआ और applications है इन सब की starting कैसे हुई इन सब की starting हुई एक idea से ठीक है कोई बंदा होगा जिसने phone create करा internet create करा YouTube create करा ये mic create करा कोई ना कोई तो बंदा होगा जिसने सोचा पहली बार उसके बाद अपना startup लेके आया और फिर जाकर successful हुआ और इतना successful हो गया कि मेरे भाई आज हमारी जिन्दगी इस phone के मेरे लिए तो इस mic के इंटरनेट के YouTube के बिना अधूरी है ठीक है simple सी बात है अधूरी है लेकिन क्या होगा अगर एक country में जो startups है वो यहाँ पर बंध होने लग जाए ऐसा ही हो रहा है इंडिया के अंदर इंडिया के अंदर जो crypto startups है वो भाई इंडिया को छोड़ छोड़ के भाग रहे है अच्छा startup ना होते तो भाई यह सारी चीज़े ना होती ठीक है मैं आपको एक बार tilt करता हूँ camera आप यहा monitor रखा हुआ है इवन यह आपका speaker है यह सब भाई startup है ठीक है अगर इनके जो creator है यह पहले ही भाग जाते तो आज की rate में यह create होती नहीं चीज़े ठीक है और हमाई जो life है वो easy होती नहीं इसी तरह से crypto आने वाले time का future है लेकिन जो startup से वो इंडिया में बंद होती जा रहे क्योंकि इंडिया की जो government है वो लगादार ऐसे regulations की rate कर रही है जो की बढ़ने नहीं देंगे और भाई एक business का सबसे वड़ा जो सबसे पहला motive होता है वो होता आपका growth profit वो नहीं हो पाएगा तो यार क्या है startup है ना कितने startup हुए जो growth नहीं कर पाए आज मैं और आप उनको startups है वो भाग रहे हैं छोड़के निकल लें तो ऐसे development होना बहुत मुश्किल है next update चाइना की तरफ से है तो चाइना का जो supreme court है वो अब investigation करने वाला है cryptocurrency cases के उपर चितने भी case चाइना के अंदर हुए है सब के उपर investigation की जाएगी बढ़िया कर ये next update की तरफ या पर बढ़त अगर आप future के लिए आए हो cryptocurrency में तो ethereum coin आपके portfolio में hodl होना चाहिए क्योंकि ethereum के अंदर बहुत सारी development आ रही है बहुत सारे hard fork आ रहे है next update की तरफ यहां पर बढ़ता है तो bitcoin की update है fear और grade की बात करें तो 30 के करीब है market में fear है extreme fear नहीं है 22 air 500 के level bitcoin support create करने दो तब जाके टेरलोना के founder है docon इनके घर पे छापे मारी हुई है अभी recently कल ही ठीक है अब क्या निकल आ है इनके घर से छापे मारी में कुछ document निकले है ऐसे important वो मैं आपको बता दूँगा बाकी एक bregger eagle and square यह आपकी एक PC PC याने की professional corporation है जो की law की firm है इन्होंने अब टेरा के उपर और docon के उपर जो case है वो file कर ली है ठीक है यह बात आपकी होगी टेरा की अच्छा टेरा में एक कुछ चीज में आपको बता दू बर्निंग रिट बहुत अच्छी तरह से चला है community काफी positive है अब मेरा क्या take है मेरा take आप सुननो मेरा take यह है कि market में सारे alt coin अभी down है कम से कम एक update है आज की बताइए आपको कैसे लगी by take and be safe और bell icon जरूर दबा लेना क्योंकि काफी मेरे भाईयों ने bell icon नहीं दबा के रखा हुआ और आप आप मेरे से कहते हो कि भी आपकी वीडियो की notification नहीं आती तो subscribe करा हुआ है bell icon notification और दबा लो thank you so much by taking be safe